Good morning students. Welcome back to my channel NVN World. Today's our topic is data and information and more. बात करते हैं सबसे पहले डेटा की कि what is data. Data होता क्या है। डेटा हम लोगों ने पढ़ा है टेंथ क्लास में भी कि data is the raw material. Data may be anything. जैसे देखें तो डेटा एक होता है, रॉ भी होता है, अनएनालाइज्ड डेटा भी होता है, अनऑर्गेनाइज्ड होता है, अनइंटरप्टेड एंटिटी होती है। डेटा जो है एक लैटिन वर्ड से आया हुआ, that is the datum, which means something given. अगर देखें डेटा को जो हम मेज़र करते हैं, वो हम डेटा की जो मेमोरी को जो मेज़र करते हैं वो हम bits, nibble, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, so on इसमें करते हैं। डेटा जो होता है एक हमारा लेटर भी हो सकता है, कैरेक्टर भी हो सकता है, इमेज भी हो सकती है, ग्राफिक्स भी हो सकता है। अभी इसी डेटा का एक मीनिंग भी हो, यानी एक ऐस Information अगर हम बात करें तो information is equals to data plus meaning. एक ऐसा डेटा जिसका एक मीनिंगफुल है, मीनिंगफुल डेटा जो है that is known as the information. Information भी एक फ्रेंच वर्ड से आया हुआ है, that is the informere, which means the which means to inform, किसी को इन्फॉर्म करना। ये था हमारा डेटा और Information. अब बात करते हैं हम डेटाबेस की। डेटाबेस क्या होता है? डेटाबेस जो होता है हमारा वो इंटर रिलेटेड डेटा होता है। यानी देखो डेटा तो है, जैसे मेरा नाम, जैसे आप लोगों का नाम, कोई सिटी, लेकिन उससे कोई चीज़ें कनेक्ट नहीं हो रही हैं, ऐसी ही चीज़ों का एक कलेक्शन कर दिया, that is known as the database. जैसे मैं एक बात करूं, जैसे अमित, अमित चौधरी है, ये नाम हो गया, उसकी एज सेवनटीन ईयर्स है, वो हो गई। कहाँ रहता है? वृंदावन में रहता है, ठीक है। क्या करता है? स्टूडेंट है। ये चारों चीज़ों को हमने इंटररिलेट कर दिया एक दूसरे से, तो ये क्या बन गई हमारी Information बन गई। और इंडिविजुअल पार्ट क्या हो गए हमारे, डेटा हो गया है। जैसे मैं यहाँ बात करूँ एक मैरी जॉनसन की, जिसने क्या खरीदी, एक कैट खरीदी, क्वांटिटी कितनी थी उसकी, एक, डेट क्या थी खरीदने की वो मेंशन कर दिया हमने, उसका एड्रेस मेंशन कर दिया। तो ये पूरा की पूरा क्या बन गया, एक डेटाबेस बन गया। तो database is known as the inter related data, ठीक है। ऐसी बहुत सारे रिकॉर्ड हो गए हमारे पास। अब ये बहुत सारे रिकॉर्ड हो गए तो ये हमारा डेटाबेस तैयार हो गया। एक डेटाबेस के अंदर काफ़ी सारी टेबल्स भी हो सकती हैं। जैसे पहली जो टेबल हमने शो करी थी वो हमने शो करी थी कस्टमर की, कि कस्टमर ने क्या नाम था उसका, क्या उसने परचेज़ किया, कितनी क्वांटिटी थी, एड्रेस क्या था उसका। अब बात करें हमारे पास प्रोडक्ट की डिटेल्स भी होनी चाहिए, यानी जो शॉपकीपर है वो दुकान लेके जो बैठा हुआ है उसके पास कितनी तरीके की कैट है, डॉग है, कितनी क्वांटिटी में है ये। और उसने एक टेबल ऐसी मेंटेन करी होगी जिसमें उसके पास ये होगा मेंटेन कि कितने ऑर्डर कितने को सप्लाई करें, ये रिकॉर्ड होगा। तो ये हो गया हमारा इंटररिलेटेड। इन सबको हैंडल करने के लिए we use database management system, D B M S, database management system. Database management system क्या होता है? एक सॉफ्टवेयर है जिसका काम होता है यूज़र को इनेबल करना। User can insert the data, you can user can modify the data, delete the data, update the data.
Database is the platform by which we can store the data. जैसे एग्जांपल की बात करें तो डेटाबेस हमारा कौन कौन सा हो गया, एम आई एस क्यू एल हो गया, ओरेकल हो गया, एम एस एक्सेस हो गया जो हम लोगों ने पढ़ा है टेंथ क्लास में, माई एस क्यू एल हो गया जो अभी हम इलेवेंथ में पढ़ के आए हैं। ये सब क्या है, हमारे प्लेटफॉर्म है। ऑब्वियसली हम Database Management System यूज़ कर रहे हैं तो उसके कहीं ना कहीं एडवांटेज भी होंगे और कुछ डिसएडवांटेज भी होंगे। एडवांटेज की बात करें तो सबसे पहला जो डेटा जो एडवांटेज आता है वो होता है डेटा एब्स्ट्रैक्शंस। डेटा एब्स्ट्रैक्शन का मतलब होता है कि hide the non essential thing and show the essential things. अगर मैं एक बात करूं जैसे स्विच की, मुझे पता है स्विच को ऑन करने पे पावर मेरा फ़ैन चलने लगेगा और स्विच को ऑफ करने पे फ़ैन मेरा बंद हो जाएगा। यानी पीछे की बैकग्राउंड जो मैकेनिज्म है स्विच की वो तो मैंने छुपा ली, यूज़र को मैंने क्या दे दिया, केवल स्विच यूज़ करने के लिए। That is known as the data abstraction. Data कहाँ आ रहा है, कहाँ से किधर जा रहा है, डेटा किस तरीके से मैनिपुलेट हो रहा है, किस तरीके से कैलकुलेट हो रहा है, वो हम यूज़र को नहीं बताएंगे। ये सबसे बड़ा एडवांटेज हो गया डेटा एब्स्ट्रैक्शन का। सेकेंड आता है कंट्रोलिंग डेटा रिडंडेंसी। रिडंडेंसी का मतलब होता है to reduce the duplicate data. अगर हम बात करें डेटाबेस जो है वो पहले दो तरीके से यूज़ होता है, एक तो मैनुअल और एक कंप्यूटराइज। मैनुअल की बात करें तो हम लोग पेन पेपर पे यूज़ करते हैं, ठीक है, रजिस्टर मेंटेन करते हैं। हो सकता है किसी एक कैंडिडेट की एंट्री दो बार हो जाए, तीन बार हो जाए, चार बार हो जाए। लाखों रिकॉर्ड्स अगर हमें एंटर करना है तो चीज़ें रिपीट होती रहेंगी, हमें नहीं पता चलेगा। लेकिन कंप्यूटर में ऐसा नहीं होता। कंप्यूटर में यानी यानी हम कंप्यूटराइज जब डेटा मेंटेन करने बैठते हैं तो वहाँ हम देखते हैं कि डुप्लीकेट जो डेटा होता है तो हमें बता देता है कंप्यूटर की ये ये रिकॉर्ड ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। That is called the controlling data redundancy. अब बात करें नेक्स्ट की, मिनिमाइज डेटा इनकंसिस्टेंसी। इनकंसिस्टेंसी का मतलब हो गया कि जैसे अगर मैं मैनुअल की बात करूं, पहला रजिस्टर मेंटेन किया और मान चलो मैंने अमित चौधरी की ही रिकॉर्ड एंटर किया तो उसका एड्रेस मैंने मान चलो मथुरा लिख दिया। अब फिल करते करते मान चलो सारे रिकॉर्ड फिल हो गए, रजिस्टर फुल हो गया, मैंने दूसरा रजिस्टर मेंटेन किया, अमित चौधरी का रिकॉर्ड दोबारा लौट के आ गया, वहाँ पर मान चलो उसका एड्रेस उठा के मैंने वृंदावन कर दिया, तो अब एड्रेस ही डिफरेंट हो गया। ऐसे मोबाइल नंबर भी डिफरेंट हो सकता है और काफ़ी सारी चीज़ें डिफरेंट हो सकती हैं। तो इस चीज़ को मिनिमाइज़ करता है कंप्यूटराइज डेटा। फिर बात करते हैं डेटा मैनिपुलेशन की। डेटा मैनिपुलेशन का मतलब वही हो गया, अगर कहीं पर मुझे चेंजेस करना है, मैनुअल की बात करूँ तो वाइटनर लगाओ, क्रॉस करो, फिर नया रिकॉर्ड अपडेट करो, या उस लाइन को काटो, फिर कहीं पर और जाके रिकॉर्ड अपडेट करो। लेकिन कंप्यूटर में ऐसा नहीं होता, वहीं की वहीं हम चीज़ों को एडिट भी कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है data can be shared. Obviously computerise data है तो नेटवर्क के थ्रू हम शेयर कर सकते हैं। डेटा सिक्योरिटी की बात करें तो ऑथराइज यूज़र को हम दे सकते हैं। हमें लगता है ये कैंडिडेट हमारी कंपनी का ही एम्प्लॉय है तो हम उसको डेटा शो करेंगे, जो नहीं है उसको नहीं शो करेंगे। पासवर्ड प्रोटेक्टेड भी कर सकते हैं। एडवांटेज एक और है, support multi user views, multiple user can use, देख सकते हैं एक साथ डेटा को। कंकरेंट एक्सेस, यानी डेटा जब सेंट्रलाइज होता है तो एक बार में ऐसा नहीं है कि कई लोग एक साथ डेटा को एक्सेस भी कर सकते हैं। अगर इसके एडवांटेज भी हैं तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज भी होंगे Database Management System के। जैसे पहला आता है कॉस्ट और cost of hardware and software.
जब डेटा की बात करते हैं तो डेटा के लिए, डेटा को मैनिपुलेट करने के लिए, डेटा को एक्सेस करने के लिए, स्टोर करने के लिए मुझे हाई प्रोसेसर की ज़रूरत होती है, हार्ड डिस्क भी अच्छी खासी चाहिए क्योंकि लार्ज मेमोरी चाहिए मुझे उसके लिए। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इसमें कहीं ना कहीं cost of hardware and software दोनों की कॉस्ट बढ़ रही है। फिर आता है कॉस्ट ऑफ डेटा कन्वर्जन। कई बार होता है डेटा को डेटा में कन्वर्ट करने के लिए, एक डेटाबेस को दूसरे डेटाबेस में कन्वर्ट करने के लिए भी काफ़ी सारी एक्सपेंसिव आता है, ऑब्वियसली डेटा का लॉस होने का भी चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब आप ऐसे देखो जैसे कि M S Office two thousand seven use कर रहे हो, फिर आप M S Office two thousand ten use कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं डेटा लॉस होने के चांसेस भी हैं। और मान चलो suddenly M S Office two thousand ten में कहीं पर कोई एरर आ गई तो आपको वापस सेवन पे लौट के आना पड़ेगा। जो टेन में फाइल बनी है और आप उसे सेवन में कन्वर्ट करोगे तो डेटा तो लॉस होगा ही होगा। फिर आता है कॉस्ट ऑफ स्टाफ ट्रेनिंग। अगर मैं डेटाबेस यूज़ कर रहा हूँ, अगर मैं डेटाबेस यूज़ कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली मुझे मेरे अंडर में जितना भी स्टाफ है मुझे उनको भी क्या करना पड़ेगा, ट्रेन करना पड़ेगा। और ट्रेन के लिए मुझे या तो ट्रेनर हायर करना पड़ेगा, और ट्रेनर हायर करने पड़ेगा तो मतलब कहीं ना कहीं उसके चार्जेस भी एक्स्ट्रा हो रहे हैं। आज के लिए पहले इतना ही, कल हम जानेंगे डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।